अस्सलाम वालेकुम my dear students. तो hope you all are well. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Constitutional Movement of Iran during the Pahlavis. Constitutional movement simply the movement which is related to constitution यानी पॉलिटिक्स। एंड ये पहलवीज़ क्या है? पहलवीज़ एक पहलवी डायनास्टी थी, यानी कि इस पहलवी डायनास्टी या पहलवी एरा में जो कॉन्स्टिट्यूशन Constitutional Movement अराइज हुई, Constitutional Movement की तहरीक उठी, वो क्या थी और pahlavi dyansty में इसका रोल कैसा रहा। ये Constitutional Movement ईरान में early of the twenty 20th century में स्टार्ट हुई, यानी कि 20वीं सदी के पहले दौर में ये मूवमेंट अराइज हुई, जिसने पॉलिटिकल पॉलिटिकल सिस्टम में एक रिफॉर्म लाई, एक चेंज लाई, पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा चेंज लाई। और इसने ज़्यादातर जो है pahlavi dyansty के रेन में इसने स्पेसिफिकली अगर हम देखें जब pahlavi dyansty का रूल था तो उस वक्त के पॉलिटिकल कंडीशन जो थे उसमें इस Constitutional Movement का एक अहम रोल अदा रहा है। और इसके की कंपोनेंट्स कुछ है यहाँ पर। सबसे पहले अगर हमें pahlavi dyansty का बैकग्राउंड देखें तो ये इसकी जो इस्टेब्लिशमेंट, pahlavi dyansty की इस्टेब्लिशमेंट रिज़ा शाह ने डाली डाली थी और उसके बाद इसके मोहम्मद इसके सन जो मोहम्मद रिज़ा शाह थे उन्होंने इसको, इस मूवमेंट को आगे ले गए, यानी कि इस डायनास्टी को आगे ले गए। और इन्होंने 1920 से लेकर टिल 1979 जब तक इस्लामिक रेवोल्यूशन ना आया तब तक इन्होंने रूल किया। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल मूवमेंट्स थी इसका आ, इसके रूट्स अगर हम देखें ये नाइनटीन सेंचुरी से पहले और ट्वेल्थ सेंचुरी के अर्ली पीरियड तक इस इसके रूट्स हमें दिखते हैं। ये मूवमेंट नाइनटीन सेंचुरी से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी तक चली है, जिसने बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल रिफॉर्म्स में चेंज लाई, यानी कि पॉलिटिकल सिस्टम में रिफॉर्म किया है। ओके, यहाँ पर एक नाइनटीन 1906 की एक Constitution है, यानी कि ये मूवमेंट जो है इसको इसने रीच किया था कि establishment of Iran first constitution. इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग ईरान में फर्स्ट Constitution इस्टेब्लिश हो गई 1906 में, जिसमें लिमिटेड पावर्स ऑफ मोनार्की, यानी कि कोई किंग या कोई क्वीन अगर रूल करती है तो उसको लिमिटेड पावर्स दिए गए थे और उसमें कुछ राइट्स पीपल्स को भी, यानी कि लोगों को कुछ राइट्स दिए गए थे। खाली हर कोई ला, हर कोई कानून खाली किंग या क्वीन जो भी राजा होता था खाली वही नहीं ले सकता था, बल्कि लोगों को भी कुछ राइट्स दिए गए थे, वो क्या चाहते हैं। ओके, और इसमें क्या हुआ फिर कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट में उसकी बिगिनिंग हो गई ईरान में, यानी कि इस law के अकॉर्डिंग, इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग जो ईरान की गवर्नमेंट थी वो इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग बदलने लगी उस वक्त। तो अगर हम रिज़ा शाह के एरा की बात करें, या जब इनके अंडर ये डायनास्टी थी, तो इन ये पावर में आए 1920s में और इन्होंने इम्प्लीमेंट किया, यानी कि मॉडर्नाइजेशन को, नई चीज़ें चीज़ों की इन्वेंशन को और सेंट्रलाइजेशन पॉलिसीज़ को, यानी कि उन पॉलिसीज़ को इन्होंने अडॉप्ट किया, उन पॉलिसीज़ को ज़्यादा बढ़ावा दिया जो लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित हुई। और इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग इन्होंने अच्छे काम किए। इन्होंने कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम्स, हम बोलेंगे इन्होंने कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रीडम्स को कम किया, यानी कि लोगों को लोगों को जो भी रिस्ट्रिक्शंस दी गई थे किसी भी law के अकॉर्डिंग, किसी भी आ, कोई भी उनको law पास करना होता था या कोई भी उनको मसला होता था उसके अकॉर्डिंग जो law बनाया गया था उसके जो ज़्यादातर हक पहले राजाओं को होता था, किंग्स और क्वींस, तो उनको इसने कर्टन किया, यानी कि उसको शॉर्ट किया और लोगों को कुछ हक दे दिए, यानी कि अंडर पीपल्स हैंड इन्होंने ऐसे ऐसे डिसीजंस मेकिंग, यानी कि लोगों को कुछ राइट्स दिए अंडर Constitutional Movement. और उसके बाद इनके जो सन थे मोहम्मद रज़ा शाह, उनके सुपरविजन में, उनके अंडर भी ये मूवमेंट बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल साबित हुई। और इन्होंने अपने जो फादर रिजा शाह की जो लेजिसीज है, जो उनकी एजुकेशन थी, जो उनकी पॉलिसीज़ थी, उनको इन्होंने आगे बढ़ाया। और ओवर टाइम में अगर हम देखें जो पॉलिटिकल अपोजिशन, यानी कि इस मूवमेंट को पॉलिटिकली अपोजिशन भी देखना पड़ा इस मूवमेंट को, बहुत सारी कॉन्फ्लिक्ट्स भी सामने आ गई इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग, यानी कि इस मूवमेंट के रिगार्डिंग अदर जो भी पार्टीज़ थी, जो भी लोग थे, कुछ लोगों ने इनके इस मूवमेंट के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा अपोजिशन, बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट किए। और अब अब वही कॉन्फ्लिक्ट्स और रेजोल्यूशन या अपोजिशन आप रेजोल्यूशन रिवोल्यूशन आप बोलिए, सॉरी, अगर हम देखें जो पहलवी रिजीम थी, यानी कि pahlavi dyansty थी, ये कल्मिनेट कब हुई, यानी कि इस डायनास्टी का रूल कब ख़त्म हुआ, जब ईरान में इस्लामिक रिपब्लिक स्टार्ट हुआ, इस्लामिक मूवमेंट आ गई, Islamic Revolution आ गया, यानी कि जब ईरान में इस्लाम आया, जब ईरान में इस्लाम इंट्रोड्यूस हुआ, इस्लाम की स्प्रेड मिल गई, तो उस वक्त उनकी जो ये pahlavi dyansty थी उनका इन्फ्लुएंस कम हुआ और इनका डिक्लाइन हुआ। फिर इस्टेब्लिशमेंट ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक हो गया, यानी कि ईरान अब इस्लाम को रिप्रेजेंट करने लगा उसके बाद जब ये डायनास्टी फॉल हो गई। और अगर हम कंक्लूजन में देखें, ये जो Constitutional Movement थी ईरान में जो चली थ्रू pahlavi dyansty या पहलवी एरा, इसने पॉलिटिकल चेंज में बहुत ज़्यादा, यानी कि पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा बदलाव लाया और उसको रिफॉर्म किए, यानी कि कुछ ऐसे कानून लोगों को दे दिए, कुछ ऐसे डिसीजन मेकिंग लोग लोगों को थमा दिए जिससे लोगों की बहबूदी, लोगों के वेलफेयर के लिए कुछ अच्छा होने जा रहा था। और इस मोनार्की में जो टेंशन था, यानी कि खाली किंग ही हर कोई डिसीजन लेता था, वो कम होने लगा। और इसके अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा लोगों ने इसके अपोजिट में अपोजिशन फेस करना पड़ा इस मूवमेंट को, इस through the Pahlavi dynasty. But इसका बहुत ज़्यादा अच्छा अहम रोल रहा है, इस मूवमेंट का अहम रोल रहा है किसमें, ईरान में जो थ्रू pahlavi dyansty. बट जब इस्लामिक मूवमेंट आ गई, जब इस्लाम इस्टेब्लिश हो गया ईरान में, तो उसके बाद इस मूवमेंट के साथ साथ इस डायनास्टी का भी डिक्लाइन हो गया और फिर ईरान बन गया रिपब्लिक ऑफ इस्लाम, यानी कि ये ईरान अब रिपब्लिक बन गया इस्लाम का, यानी कि इस्लामिक कंट्री बन गई उसके बाद ही। होप कि आप सबको अच्छे से समझ में आया होगा।
तो समझ में आया होगा तो ऑब्वियसली आप सबको कोई कन्फ्यूजन भी नहीं होगा। अगर कोई कन्फ्यूजन रहा भी होगा तो आप हमें बता सकते हैं, हम यहाँ पर आप ही के लिए बैठे हैं। तो इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़, टेक केयर।